आपके अपने चैनल jogi sir ki pathshala को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
वीडियो में टेंथ क्लास के मैथ सब्जेक्ट के chapter number three pair of linear equation in two variables की एक्सरसाइज 3.3 के क्वेश्चन नंबर थ्री के थर्ड एंड फोर्थ पार्ट को करेंगे इस वीडियो में। यहाँ पे हम पहले थर्ड पार्ट कर रहे हैं जिसकी हमने स्टेटमेंट यहाँ पे लिखी हुई है। क्या कहता है, the coach of a cricket team buys seven bats and six balls, seven bat six balls for rupees thirty eight hundred. Later she buys three bats and five balls for rupees one seven five zero. Find the cost of each bat and each ball. हम मान लेते हैं let, let cost of one bat, हमने क्या मान लिया, रुपीज एक्स मान लिया, and cost of one ball हमने मान लिया रुपीज वाई। अब सिंपल जो कंडीशन है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ये क्या कहता है कि स्टार्टिंग में सेवन बैट, एक बैट का एक्स रुपीज, टू बैट का टू एक्स, सेवन का क्या हो जाएगा seven x plus six ball से एक बॉल का वाई है तो सिक्स बॉल का सिक्स वाई, और ये टोटल कॉस्ट हमारे पास कितना दिया हुआ है rupees thirty eight hundred. So equation number हमारे पास क्या बन गया, वन बन गया। Simple again according to question दोबारा से फिर क्या कहता है वो, three bats means three x हो गया और प्लस का five balls means five Y हो गया rupees one seven five zero. This is our second question. ठीक है, अब हमने किसी भी एक में से एक्स या वाई की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देनी सेकंड में। मान लीजिए हमने कह दिया from first equation, from one equation यहाँ से seven x is equal to कितना हो गया थर्टी एट हंड्रेड माइनस का सिक्स वाई। सो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगा thirty eight hundred minus six y upon क्या हो गया सेवन हो गया। ये value putting in second, from first से हमने निकाली, putting in second equation three into three into ये वैल्यू हमारे पास क्या है थर्टी एट हंड्रेड माइनस का सिक्स वाई अपॉन सेवन और प्लस का प्लस का five y that is is equal to one seven five zero. ठीक है, अब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये वैल्यू कितना बन जाएगा zero zero twenty four eleven thousand four hundred minus का थ्री सिक्स जा एटीन वाई डिवाइडेड बाई कितना हो गया सेवन प्लस का five y is equal to one seven five zero. अब आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एलसीएम लेना पड़ेगा। हमने एलसीएम ले लिया, कितना हो गया हमारा सेवन, तो ये तो एज इट इज हो जाएगा माइनस का एटीन वाई प्लस यहाँ पे वन है तो वन इससे मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव वाई हो जाएगा ये। अच्छा, इधर हमारे पास क्या है वन सेवन फाइव जीरो। अब ये सेवन इधर जाके हम मल्टीप्लाई कर देंगे, ये हमारे पास बचा वन वन फोर जीरो माइनस का कितना हुआ सेवनटीन, माइनस का एटीन प्लस का, सॉरी प्लस का बचेगा क्योंकि प्लस के हमारे पास ज़्यादा है। सेवन से मल्टीप्लाई कीजिए, जीरो थर्टी फाइव क्या बन जाएगा वन ट्वेंटी टू, ठीक है। अब ये इधर जाके माइनस करोगे तो seventeen y is equal to twelve thousand two hundred fifty minus eleven thousand four hundred, फिर माइनस कीजिए, ये फिफ्टी बच गया हमारे पास, एट फिफ्टी हो गया seventeen y. So y is equal to eight fifty upon seventeen, seventeen इधर जाके डिवाइड किया मैंने, कितनी वैल्यू आ गई फिफ्टी आ गई। Y is equal to fifty है तो हमारे पास x की वैल्यू क्या होगी, x की वैल्यू हम यहाँ से निकालेंगे, हमारे पास हो गया थर्टी एट हंड्रेड माइनस का six into five means fifty means y की वैल्यू फिफ्टी है, डिवाइडेड बाई हमारे पास कितना हो गया सेवन हो गया। सॉल्व करें तो हमारे पास थर्टी एट हंड्रेड माइनस का three hundred fifty into six divided by क्या हो गया seven, thirty five hundred divided by seven cancel करेंगे तो हमारे पास कितना हो गया फाइव हंड्रेड हो गया। मीन्स x की वैल्यू हमारे पास क्या हो गया फाइव हंड्रेड। क्या निकालना था, cost of each bat and each ball. तो cost of each bat that is rupees आ गया five hundred and cost of cost of each ball that is rupees हमारे पास कितना हो गया फिफ्टी हो गया। बड़ा ही आसान सा था। चलिए अब हम इसमें थर्ड कर लिया, अब हम इसका फोर्थ पार्ट और करते हैं इसी में। अब इसका फोर्थ पार्ट देखिए, क्वेश्चन देखने में बड़ा है लेकिन बहुत आसान है। पहले हर बार मैं ये कहता हूँ कि क्वेश्चन को अगर आपको पढ़ना आ गया तो क्वेश्चन बहुत ही आसान होते हैं। The taxi charges in a city consist of a fix charge, fix charge together, उसके साथ साथ जो हमारे शहरों में टैक्सी चलती हैं तो स्टार्टिंग में कहते हैं कि भी अगर आपने बैठते ही, अगर आपने बैठ गए तो इतने रुपए तो आपके लगे लगेंगे, एक फिक्स चार्ज हो जाता है। और साथ के साथ आप जितना डिस्टेंस कवर करते हो, टू किलोमीटर, थ्री किलोमीटर, पर किलोमीटर के हिसाब से उसके चार्ज लगते हैं। तो fix charge together with the charge for the distance covered, जितनी भी डिस्टेंस कवर की जो अभी मैंने बताया। For a distance of ten kilometre, अगर कोई टेन किलोमीटर जाता है, the charge paid is rupees hundred and five, means उसमें फिक्स चार्ज भी आ गया और डिस्टेंस जो टेन किलोमीटर की थी उसका भी चार्ज आ गया। And for a journey of fifteen kilometre the charge paid is rupees one fifty five. ठीक है, टेन किलोमीटर के लिए हो गया, फिफ्टीन किलोमीटर के लिए। What are the fix charges and the charge per kilometre, पहले हम यही करते हैं। Let सॉल्यूशन देखिए, हमें दो वैल्यू निकालनी है। लेट द फिक्स्ड, जो फिक्स किया है हमने वो चार्ज मान लेते हैं, let the fix charges rupees x मान लिया कि आप टैक्सी में बैठे तो इतने रुपए लगे लगेंगे आपके, ठीक है। इसके बाद हम charge per kilometre, charge per kilometre ये हमने मान लिया रुपीज वाई, मीन्स एक किलोमीटर जाओगे तो वाई, टू किलोमीटर जाओगे टू वाई, थ्री किलोमीटर जाओगे थ्री वाई लग जाएगा। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखिए, ये कहता है अगर आप टेन किलोमीटर जा रहे हैं, टेन किलोमीटर जा रहे हैं, एक्स तो ये तो फिक्स है, ये तो लगे लगेगा एक्स, और प्लस का एक किलोमीटर के लिए वाई, तो टेन किलोमीटर के लिए कितने रुपए लगेंगे, टेन वाई, और ये कितने रुपए पे करने पड़ रहे हैं, that is equal to one zero five. This is equation number one हो गया, ठीक है। अगेन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारे पास नेक्स्ट में क्या कहता है, for a journey of fifteen kilometre, तब भी हमारे पास फिक्स चार्ज तो है ही, और साथ में एक किलोमीटर का वाई तो फिफ्टीन का फिफ्टीन वाई, हमें कितने रुपए पे करने पड़ रहे हैं, rupees one fifty five. So simple, दो इक्वेशन बन गई। From equation one, from equation one x की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, वन जीरो फाइव माइनस का टेन वाई, इसको इधर ले गए हम। Now putting in, putting in two, two में पुट कर दीजिए एक्स की जगह, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, वन जीरो फाइव, एक्स की जगह में वन जीरो फाइव माइनस का टेन वाई लिख दिया, प्लस का क्या है हमारे पास फिफ्टीन वाई है, किसके इक्वल है, वन फिफ्टी फाइव की है। अब माइनस का टेन वाई प्लस का फिफ्टीन वाई, तो किसके बचेंगे, प्लस का, ये वन जीरो फाइव इधर जाके माइनस करोगे तो वन फिफ्टी फाइव माइनस का one zero five means five y that is equal to how much, fifty हो गया, माइनस करेंगे फिफ्टी हो गया। सो वाई की वैल्यू हमारे पास कैंसिल करोगे कितना हो गया, टेन, मीन्स मुझे चार्ज पर किलोमीटर की वैल्यू तो पता चल गई, टेन हो गई। अब एक्स की value, so x is equal to हमारा क्या होगा, one zero five minus ten, y की जगह हमने टेन पुट कर देना है, वन जीरो फाइव माइनस का hundred, that means five. So x की वैल्यू हमारे पास कितना हो गया, फाइव हो गया। लिखिए फिर, सो फिक्स चार्जेस जो है हमारे पास दैट इज रुपीज फाइव, ये फिक्स चार्ज है हमारे, और charge per kilometre, charge per kilometre that is rupees कितना हो गया, टेन हो गया। बड़ा ही सिंपल था। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम अगले क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।